लखी बंजारा कौन था और उसने अपने वफादार कुत्ते को क्यों मार डाला? सुनकर आपको रोना आ जाएगा। लखी बंजारा चित्तौड़ का रहने वाला एक व्यापारी था, जो जगह दो घूमकर व्यापार करता था। एक बार जब उसका पड़ाव पानीपत के पास में हुआ, तब उसे कुछ पैसों की जरूरत पड़ी तो उसने आसन गांव के सेठ से कुछ धन उधार मांगा। तब सेठ ने उसे कुछ गिरवी रखने को कहा। लखी बंजारे ने हमेशा अपने साथ रहने वाले प्यारे कुत्ते को सेठ के पास उधार चुकता होने तक के लिए छोड़ दिया। एक दिन रात में चोरों ने सेठ के घर में सेंध लगाई और सारा कीमती सामान लेकर जंगल की ओर चले गए। इस दौरान कुत्ता भौंकने की बजाय सेठ को जगाने का प्रयास करता रहा और जब सेठ नहीं जागा, तब वह चुपचाप चोरों का पीछा करते हुए उस स्थान जहां पर चोरों ने धन छिपाया था को पहचान कर वापस लौटा आया। दूसरे दिन चोरी का पता चलते ही सेठ के घर में कोहराम मच गया। कुत्ता फिर सेठ की धोती को पकड़कर बाहर की तरफ खींचने लगा। किसी ने सेठ को कुत्ते के पीछे जाने की सलाह दी। कुत्ते ने सबको जंगल में ले जाकर धन वाले स्थान पर पंजा मारने लगा। लोगों ने जब उस जगह पर खुदाई करने पर सारा धन मिल गया। सारा धन प्राप्त होने पर सभी लोग कुत्ते की वफादारी और समझदारी की प्रशंसा करने लगे। सेठ ने कुत्ते के कारनामे से प्रसन्न होकर वहीं कुछ लिखकर उसके गले के पट्टे में कपड़े से बांधकर उसे मुक्त कर दिया। जब वह कुत्ता कई दिनों बाद लखी बंजारे के डेरे पर पहुंचा तो उसे वहां से भागकर आया समझ लखी बंजारा क्रोधित हो उठा कि तूने मेरी साख पर बट्टा लगा दिया। यह कहते हुए उसने अपनी बंदूक से उसे गोली मार दी। कुत्ते के पास बैठकर जब वह उसके गले को अंतिम बार सहला रहा था तो उसने कपड़े में कुछ लिपटा देखा तो एक कागज के टुकड़े पर उसी सेठ ने लिखा था, लखी बंजारे, तुम्हारा अरण चुकता हुआ। तब लखी बंजारा फूट फूट कर रोया। बताया जाता है कि कुछ दिनों बाद वह भी कुत्ते की याद में मर गया। ऐसी ही और कहानी के लिए हमें सब्सक्राइब करें।